गुड मॉर्निंग साथियों, CG JOB EDUCATION के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, शिक्षक प्रमोशन को लेकर बड़ी खबर सामने आ रही है। विभागीय प्रक्रिया चलती रहेंगी। पंद्रह दिन के भीतर शिक्षकों से जुड़ी जानकारियां जुटाने के निर्देश डीपीआई के बाद जेडी से भी जारी हुआ यह आदेश। बड़ी खबर है, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं, वेतन विसंगति की जगह पर सभी का प्रमोशन करने का निर्णय शिक्षा विभाग द्वारा लिया गया है। इसी को लेकर आदेश भी जारी होने लगे हैं। पंद्रह दिन के भीतर शिक्षकों से जानकारियां जुटाने के भी निर्देश दे दिए गए हैं। डीपीआई के निर्देश पर जो ज्वाइंट डायरेक्टर है, संभागीय कार्यालय है, वहां से भी आदेश जारी कर दिया गया है। पूरे विस्तार से बात करूंगा, जो साथी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। देखिए, तेरह अक्टूबर की स्थिति की ये न्यूज है। चुनाव आयोग ने भले ही प्रमोशन, पोस्टिंग और ट्रांसफर पर रोक लगा दी हो, लेकिन विभागीय प्रक्रिया जारी रहेंगी। डीपीआई ने सभी संयुक्त संचालकों को निर्देश दिया है कि वो शिक्षकों की प्रमोशन पूर्ण तैयारियां पंद्रह दिन के भीतर उपलब्ध कराएं। निर्देश में कहा गया है कि जितने भी अधिकारी और कर्मचारी शिक्षक संवर्ग में काम कर रहे हैं, चाहे उनका अनुभव कितने भी वर्ष का क्यों न हो, उनकी जानकारी उपलब्ध कराएं। जिसके तहत पाँच वर्ष की वार्षिक गोपनीय चरित्रावली, पाँच वर्ष तक का अचल संपत्ति विवरण, सनिष्ठता का प्रमाण पत्र, विभागीय जांच की जानकारी शामिल है। इन जानकारियों को विभिन्न स्तर पर एकत्रित कर पंद्रह दिन के भीतर जानकारी उपलब्ध कराने का जो निर्देश है दिया गया है। साथ ही सभी संवर्गों की सीनियरिटी लिस्ट, सहायक शिक्षकों की संभागीय स्तरीय वरिष्ठता सूची व शिक्षक व्याख्याता व प्राचार्य की वरिष्ठता सूची की सॉफ्ट कॉपी भी मांगी गई है। ये बड़ी जो कार्यवाही है जो कि हो रही है शिक्षा विभाग में। आपको बता दें साथियों कि सहायक शिक्षक समग्र शिक्षक फेडरेशन की तरफ से लगातार प्रमोशन की पहल की जा रही थी। कई बार प्रमुख सचिव डीपीआई स्तर से भी सहायक शिक्षकों के प्रमोशन के संबंध में मुलाकात की थी, लेकिन ऐन मौके पर आचार संहिता ने रोड़ा डाल दिया था। आखिर में कैबिनेट में प्रमोदन के प्रस्ताव पर मुहर लगने की बात कही गई थी, लेकिन मुहर नहीं लग पाई, जिसके बाद फेडरेशन सहायक शिक्षकों को निराशा आ गया था। और आज अर्थात कल की तारीख में ये जो खबर आई है जो कि बहुत ही पॉजिटिव निकल कर आ रहा है। हालांकि कई बार फेडरेशन की तरफ से कहा भी गया था कि विभागीय स्तर आश्वस्त किया है, आश्वस्त किया है विभाग द्वारा आचार संहिता के बावजूद प्रमोशन किया जाएगा, लेकिन चुनाव आयोग ने गुरुवार को जिस तरह से सख्ती आदेश जारी किया था उसके बाद संभावनाएँ पूरी तरीके से खत्म हो गई थी। हालाँकि इस बीच डीपीआई की तरफ से प्रमोशन की प्रक्रिया का एक पत्र सामने आया था, जिसमें प्रमोशन पूर्व विभागीय प्रक्रिया के निर्देश थे। दरअसल जो आदेश कॉपी हुआ है वो प्रमोशन का आदेश नहीं है, ये सिर्फ प्रमोशन के पूर्व तैयारी का आदेश है, जो हर प्रमोशन के पूर्व विभागीय प्रक्रिया की पहली सीढ़ी होती है। अधिकारी भी कहते हैं कि ये प्रमोशन पूर्व विभागीय प्रक्रिया है, जिसके तहत सीआर मांगा गया है, ताकि आचार संहिता के बाद प्रमोशन की प्रक्रिया हो तो ज़्यादा विलंब ना हो। तो इस तरह की जो प्रक्रिया है निकल कर सामने आ रही है और इसका जो आप यहाँ पर स्क्रीन पर जो देख पा रहे हो, कार्यालय संभागीय संचा-, संयुक्त संचालक शिक्षा विभाग अंबिकापुर, तो ये जेडी ऑफिस से ये जो जानकारी प्राप्त हुई है उसके आधार पर विभागीय पदोन्नति की समिति बैठक आयोजित करने पूर्व की तैयारी विषयक, जिसमें स्पष्ट तौर पर कहा गया है कि उपरोक्त संदर्भित पत्र के द्वारा स्कूल शिक्षा विभाग के विभिन्न संवर्गों को पदोन्नति में काफी पद वर्तमान में रिक्त है। पदोन्नति नियम के अनुसार प्रत्येक वर्ष कम से कम विभागीय पदोन्नति समिति की एक बैठक आयोजित होना अनिवार्य है। विभाग में विभिन्न पदों में हेतु उस विभागीय पदोन्नति समिति की एक भी बैठक आयोजित नहीं हुई। विभिन्न रिक्त पदों को भरे जाने हेतु तथा नियमित अंतराल पर विभागीय पदोन्नति समिति की बैठक आयोजित किए जाने हेतु निम्नानुसार तैयारी की जाने का निर्देश प्राप्त है। संवर्ग के जितने भी अधिकारी या कर्मचारी शिक्षक संवर्ग कार्य कर रहे हैं, चाहे उनका अनुभव कितने भी वर्ष का हो, संबंधित संवर्ग में पदोन्नति हेतु उपलब्ध पद जितने भी हो, सभी अधिकारी कर्मचारी हेतु निम्नलिखित जानकारियां एकत्रित किया जाना है। पाँच वर्ष की वार्षिक गोपनीय चरित्रावली, पाँच वर्ष का अचल संपत्ति विवरण, सनिष्ठा प्रमाण पत्र, विभागीय जांच की जानकारी। उपरोक्त समस्त जानकारियां पंद्रह दिन के भीतर एकत्र करें। तो ये बड़ी खबर है इस वक्त की जो कि निकल कर सामने आ रही है। सहायक शिक्षकों के प्रमोशन के संबंध में ये जो बातें आ रही है, फिलहाल ये बातें अच्छी है, सबके लिए खुशखबरी है। और आचार संहिता जैसे ही समाप्त होंगी उसके तुरंत बाद प्रदेश में सभी सहायक शिक्षकों के प्रमोशन की जो प्रक्रिया है शुरू हो सकती है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय।